best laptop for online classes के लिए तो भाई अगर आप online classes लगाते हो अगर आप school में पढ़ते हो college में पढ़ते हो जा फिर अगर आप university में पर जो अगर आपने वीडियो एटिंग भी करने हैं गेमिंग भी करने हैं कोई हैवी सॉफ्टर भी यूज़ करना है आज मैं आपको बहुत अग्ड़े लाक्टाप बताऊंगो जो कि आपके लिए बैस्ट दील हो जाएंगे बात करते हैं सीधा नंबो फाब की नंबो फाइब की ब प्राब्लम नहीं आने वाली एंड मैं आपको दो या एक लैप्टाप आशा भी बताऊंगो जिस पर अगर आपने फोर के ट्राइ करना है आप वो भी कर सकते हो तो स्टार्ड करते हैं नंबो फाइब की बात करते हैं नंबो फाइब पर यार मैंने रखा है एच्पी फॉर कर सकते हो तो आप 11th generation की और चले जाना ठीक है आगे बात करते हैं इसमें आपको SSD देखने को मिलेगी अगर मैं SSD की बात करूँ इसमें जारे जो डाटा है वो जल्दी ट्रांसफर हो जाता है इस comparison के आज है HDD के साथ ठीक है 8GB RAM देखने को मिलेगी जिसको आप upgrade कर सकते हो 16GB तक ठीक है प्लस आपको integrated graphic card मिल जाए ठीक है तो इसको number 5 पर रखने का सिर्फ एक reason देखने को मिलता है कि आपको integrated graphic card देखने को मिलता है और कोई भी reason नहीं है इसको number 5 पर रखने का तो भी अगर आपको HP का ही laptop चाहिए अगर आपने video editing करने है जा अगर आपने normal setting पर gaming करने ह तो आपकी जो gaming है वो experience अच्छा नहीं होगा अगर आप 8GB के पास जाओगे अगर आप 16GB RAM के आउजल जाते हो तो आपका experience जो है वो बहुत जाला सही हो जाएगा और आपको i3 देखने को मिलता है यार 10th and 11th generation के साथ जो की सच्छ में तगड़े पुरसार है ठीक है कोई भी problem issue नहीं आने वाला आगे बात करते है नंबर 4 की बात करूँ नंबर 4 पर जार मैंने रखी है MI notebook Ford इनको अगर इस laptop की बात करूँ सबसे पहले यह laptop भी आपको 41,000 के बटर में देखने को मिल जाता है laptop का design, build quality बहुत जाला सही है प्लस भी अगर आपको as a student भी चाहिए as a office work के करनी है अगर आपने gaming भी करनी है आप सभी के लिए best deal हो सकता है इसके सबसे पहले graphic card की बात करते हैं आपको Intel UHD graphic भी देखने को मिल जाते है ठीक है आपको MX350 2GB graphic card भी देखने को मिल जाते है तो बहुत अगर आप 2GB के और जाना चाहते हो आप जा सकते हो लेकिन उसका price आप minus point भी बता देता हूं so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसके minus point की बात करूं आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आ जाता है so that's why मैं इसको number 4 पर रखा है तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखना कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेक battery backup मिल जाता है मैं जितने भी आपको laptop बता रहो ना कि किसी laptop में भी आपको 10 hours का battery backup नहीं मिलता जो कि सच में एक plus point आ जाता है 3i plus अगर मैं इसके budget range की बात को 37,000 के budget में मिल जाता है plus आपको इसके साथ Lenovo laptop bag भी देखने को मिल जाता है मतलब अगर मैं उस laptop bag की price की बात करूं वो आपको 2000 के budget में देखने को मिलता है तो यह laptop का price हो जाता है 35,000 के budget में एंड भी अगरा 5% या 10% off ले ले लेते हो HDFC कार पे या SBI कार पे इस laptop में आपको 5000 less देखने को मिल जागा तो इस laptop का price हो जाएगा 30,000 के budget में 30,000 के budget में आपको बहुत अगरे specification देखने को मिलेंगे आपको i3 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ भी मिल जागा आपको 11th generation के साथ भी देखने को मिल जागा भी अगर आप 11th generation के और जा सकते हो आप देख लेना अगर आपको 10th generation बहुत है तो आपको वो laptop भी बहु वीडियो एक्टिंग वगर आभी करना चाते हो उसके बाद भी अगर आप नॉर्मल सैटिंग पर गेमिंग भी करना चाते हो आप इस लैप्टॉप पे कर सकते हो प्लस आपको 8GB रैम देखने को मिल जागी 12GB तक अपको SSD देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन यह लैप्टॉप के main specification तो मैंने आपको बता दी अभी मैं आपको फिर से repeat कर देना चाता हूं कि आपको 8GB RAM मिल जादे लेकिन आपने upgrade करनी ही करनी है 12GB तक आपने रखनी ही रखनी है ठीक है अगर आपने gaming करनी है अगर आपने वीडियो एट्टिंग करनी है अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना office बर के लिए चाहिए and अगर आप as a student काम करना जाते हो MS Office पे काम करना जाते हो जब कोई loaded file पे काम करना जाते हो फिर तो आपके लिए 8GB बहुत है अगर आपको वीडियो एट्टिंग करनी है जा gaming करनी है 12GB RAM minimum रख लेना because इसमें भी आपको integrated जो है ग्राफिक कार देखने को मिलता है तो आगे बात करते है नंबर टू की बात करूं नंबर टू की बात करूं नंबर टू पर जार मैंने रखिया असूस वीबो बुक अल्ट्रा फिफ्टीन को अगर इस laptop की बात करूं भई अगर आपको 41,000 के बजर में एक slim and stylish design भी चाहिए अगर आपको gaming भी करनी है अगर आपको वीडियो एक्टिंग भी चाहिए अगर आप कहीं पर लेकर जाते हो कोई बंदा आपके laptop को देखता है सच में कोई बंदा जल्ज करेगा कि laptop का प्राइस बहुत सही है एंड यह ऐसा बिल्कुल भी नहीं यह लुक देता कि यह 40,000 के बिदर में आपको देखने को मिलेगी मैंने आपको पहले बता दिया slim and stylish design है तीन गल्ज में देखने को मिलता है एंड इसके बैंटरी बैकप की बात करूं आपको फो तू फाइवर का बैंटरी बैकप प्रवाइड कर देता है उसके बाद इसका वीड यार वान केजी 800 ग्राम सिर्फ इसका वीड जाता है आपको i3 देखने को मिल जाता है 11th generation के साथ SSD देखने को मिल जाता है 16 GB तक आप राम को upgrade कर सकते हो एंड आपने करनी है ऐसे हैं कि आपने 8 GB रखनी है अगर आपको experience अच्छा चाहिए तो आपने 16 GB RAM minimum रखनी है अब आगे बात करते है number one की number one की बात करो number one पर यार म पूरे loaded मिल जाते हैं आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है 8 GB RAM मिल जाते हैं जो कि आप upgrade कर सकते हो 16 GB तक प्लस आपको SISD देखने को मिल जाते हैं आपको 2 GB ग्राफिक कार देखने को मिल जाते है तो इस पे तो आप normally gaming भी कर सकते हो and normally आप video acting भी कर सकते हो अगर आपने 4K भी ट लगड़ी हो जाए कि end आपको graphic card भी 2 GB मिल जाएगा तो भी आपने जैसे भी यूज़ करना है आप कर सकते हो तो अभी मैंने आपको सभी laptop के specification बता दिये मैं आपको फिर से repeat कर देता हूं अगर आपका budget increase हो जाता है अगर आप 45,000 या 46,000 पे कर सकते हो आपके लिए Acer Spire 5 य चल जाना वह बहुत आपको specification तगड़े मिल जाता है अगर मैं बात करूँ अगर आपका budget 30 फाल्स हो रहे हैं तो इस budget range में भई आप जा सकते हो लिए वह आइडिया पैट स्लिंग 3i किया हो ठीक है वह loaded मिल जाता है ऐसा specification के according देखर जैब प्लस उसके साथ आपको bag मिल जात है अगर आप 5% जा 10% आफ ले लेते हो उसका प्राइज और भी कम हो जाएगा जो कि आपके लिए ही benefit होने बाला है तो यार अभी मैंने आपको वीडियो आइटिंग के लिए भी laptop बता दिया गेमिंग के लिए अगर आप office बर्क के लिए चाहिए अगर आप अगर आप animation करत अगर आपको मेरी विच्च लगी यार वीडियो को लाइक करदना अटमेट करदना शेर करदना दोस्तों को बेदना दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना उनको भी कहतना कि चानल को करदे सब्सक्राब वीडियो को करदे लाइक इन इंस्तागरा आपको दिस्क्रेप्शन ब